Hello friends, good morning. Stock market की बड़ी खबर है आज की डेट यानी कि 2 दिसंबर 2020, नया मंथ, मैं कहूँगा नई डेट, यहाँ पे सेकंड डे है इस मंथ का। बट मार्केट के हालात कैसे हैं, यूएस मार्केट, ग्लोबल मार्केट्स क्या कुछ कह रहे हैं, टेक्निकल्स कौन से स्टॉक्स जो है वो खबरों में रहने वाले हैं। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और टेक्निकल एनालिसिस सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। Dow Jones, जरा देखिए Dow Jones को। Dow Jones अभी के टाइम पे अगर देखा जाए 185 का जंप देखने को मिला, साथ के साथ Nasdaq में 156 पॉइंट्स का जंप। बढ़िया आपका हो गया यार, ये तो बढ़िया जंप था। लेकिन इसका असर एशियन मार्केट में कैसा रहा वो इंपॉर्टेंट रहता है, क्योंकि यहाँ पे ट्रेड करती है सिंगापुर Nifty. Nifty का फ्यूचर सिंगापुर के मार्केट में है और यहाँ पे 13,138 पे सिंगापुर Nifty अभी ट्रेड कर रही है। जापान की निकेई भी डाउन है, स्टेट टाइम्स भी डाउन है, हैंगसेंग भी डाउन है। तो मार्केट मैं कहूंगा डाउन जरूर है, लेकिन ज्यादा सिचुएशन एकदम ज्यादा गिरी भी नहीं है, तो फ्लैट के साथ डाउन है टॉप की मार्केट। उसके अलावा ताइवान वेटेड थोड़ा पॉजिटिव, कॉस्पी थोड़ा positive, set composite positive, Jakarta composite थोड़ा सा पॉजिटिव, ये फ्लैट के साथ हल्की सी पॉजिटिविटी इनमें देखने को मिल रही है। तो मार्केट एक इनडिसीजन मोड में है, ना पॉजिटिव है ज्यादा ना ही डाउन है ज्यादा, तो काइंड ऑफ इनडिसीजन मोड में आपको अभी देखने को मिल रही है। और इसके साथ साथ अगर मैं सिंगापुर Nifty के चार्ट को आपके सामने लगाता हूं तो देखिए ये पांच मिनट का चार्ट है सिंगापुर Nifty, जो हाई बनाया था कल शाम को वो आपने देखा, ये ऑलमोस्ट 13,220 के आसपास था। उसके बाद मार्केट लगातार नीचे गिर रही है और यहां से मान के चलिए 100 पॉइंट सिंगापुर Nifty का है। पांच मिनट के चार्ट पे बियरिश क्रॉस ऑलरेडी बन चुका है। ये पांच मिनट में ट्वेंटी फिफ्टी ई एम ए का बियरिश क्रॉस भी यहाँ पे देखने को मिल रहा है सीधे सीधे। और अभी इससे पहले आपने पॉजिटिविटी देखी थी, अप डाउन देखिए मार्केट में चलता रहता है। फिलहाल अभी का जो मार्केट का सिचुएशन है वो थोड़ा डाउन यहाँ पे देखने को मिल रहा है। उसके अलावा अगर मैं आज यानी कि दो दिसंबर की बात करूँ तो एक बड़ी अपडेट है, आईपीओ बर्गर किंग का आपके सामने खुलने वाला है दिसंबर दो से। और अच्छा खासा यहाँ पे मैं कहूँगा चालीस पचास परसेंट के आसपास का प्रीमियम भी देखने को मिल रहा है ग्रे मार्केट में, साथ के साथ दो दिसंबर से चार दिसंबर। लेकिन अगर आपको आईपीओ अप्लाई करना है तो मैं आपसे ये कहूँगा कि इंतज़ार कीजिए लास्ट डेट का। जल्दी अप्लाई करने से ऐसा नहीं कि आपके चांसेस बिल्कुल कंफर्म हो गए कि आपको मिल ही गया। चार दिसंबर का वेट कीजिए, लास्ट टाइम पे देखिए कितना सब्सक्रिप्शन हुआ है, तभी आईपीओ में एप्लीकेशन डालिए। अदरवाइज अगर अच्छा एप्लीकेशन नहीं होता तो फिर आपको चीज़ें लिस्टिंग डे के दिन भी सस्ते में मिल जाती हैं। तो चार दिसंबर का डेट लास्ट डे। अगर आपने अब तक हमारा पब्लिक टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसको ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पर हम अपडेट बताते रहते हैं कि कितना सब्सक्राइब हो चुका है। और साथ के साथ अब मैं आपको लेटेस्ट कुछ खबरों के बारे में यहाँ पे बताऊंगा, जो खबरें आज न्यूज में रहने वाले हैं, मार्केट में हलचल पैदा कर सकते हैं, जिसमें बजाज ऑटो, ऑटो सेक्टर के स्टॉक्स आप देखिए, ऑटो सेक्टर के स्टॉक्स क्या होता है कि जैसे महीना ख़त्म होता है तो ये स्टार्टिंग के दो तीन दिन जो होते हैं नेक्स्ट मंथ के, वहाँ पे ऑटो सेल्स नंबर्स आते हैं, मतलब किस कंपनी ने कितनी गाड़ियाँ बेची, चाहे वो मारुति हो चाहे वो टाटा मोटर्स हो, तो कितनी गाड़ियाँ जब बेची ये निकल के आता है सामने, तो उसके बेसिस पे प्राइस में हल्का फुल्का आपको यहाँ पे अप डाउन देखने को मिलता है। अच्छी सेल हुई होगी तो प्राइस में जंप आता है, अच्छी सेल नहीं हुई होगी तो प्राइस में करेक्शन भी आ सकता है। टाटा ग्रुप, टाटा ग्रुप की अगर बात की जाए तो भाई ये बिग बास्केट में 80% की हिस्सेदारी खरीदने की बात हो रही है 1.3 बिलियन डॉलर में। तो ये इंडिया का लार्जेस्ट ऑनलाइन ग्रोसर है बिग बास्केट, उसकी को खरीदने की बात हो रही है टाटा ग्रुप की। ये बात है। अब देखिए जैसे जैसे आगे निकलते जाएंगे तो टाटा ग्रुप के लिए बहुत ही ज़बरदस्त बात है। आईसीआईसीआई बैंक की अगर बात करें तो सुप्रीम कोर्ट ने ट्यूसडे को चंदा कोचर की जो है रिक्वेस्ट उसको रिजेक्ट कर दिया है बॉम्बे हाई कोर्ट ने, यहाँ पे देखिए। उसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पे बजाज ऑटो की, Bajaj auto electric vehicle, electric vehicle बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। इलेक्ट्रिक व्हीकल के ऊपर यहाँ पे बजाज ऑटो भी इस डायरेक्शन में जाने वाला है और इलेक्ट्रिक व्हीकल की टेक्नोलॉजी को एक्सेस करने के लिए देख रहा है आगे। और अपना जॉइंट वेंचर जो इसका है पेयर इंडस्ट्री एजी ऑस्ट्री ऑस्ट्रियन मोटरसाइकिल मेकर केटीएम के साथ जो इसका जो मैं कहूँगा जॉइंट वेंचर है, तो ये मिलके अब आगे इलेक्ट्रिक व्हीकल के ऊपर फोकस कर रहे हैं। यस बैंक देखिए टू ट्रिलियन डिपॉजिट्स की बात कर रहा है मार्च 2021 तक आ, जो है ये रेज करने की। यस बैंक फार्मा स्टॉक की अगर बात करें तो फाइजर इनकॉर्पोरेशन और बायोएनटेक, इन्होंने भैया ये बना रहे हैं कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन, तो इनको यहाँ पे रेगुलेटरी क्लियरेंस की बात चल रही है यूरोप के अंदर। बहुत बढ़िया मैं कहूँगा। वोडाफोन आइडिया, वोडाफोन आइडिया ने अपने प्लान्स जो है वो रेट यहाँ पे बढ़ाए हैं, तो इंडिया का फर्स्ट यहाँ पे first of India three private telecom जो कि रेज अपने यहाँ पे प्लान्स के रेट बढ़ा रहा है, इस चीज़ को ध्यान दें। स्टील स्टॉक देखिए, स्टील स्टॉक इस क्वार्टर में ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दे सकते हैं ऐसा माना जा रहा है एनालिसिस का। और जो रिकवरी है यानी कि कोविड के बाद की जो रिकवरी है वो बहुत ही तेज़ यहाँ पे देखने को मिल रही है। और साथ के साथ वॉकहार्ट लिमिटेड की अगर बात करें तो वॉकहार्ट लिमिटेड एक यहाँ पे यूके गवर्नमेंट के साथ कोविड नाइन्टीन वैक्सीन सप्लाई करने का यहाँ पे इसको जिम्मा मिला है यूके एंड इंडिया के लिए। Wockhardt has the capacity to manufacture. देखिए दवाई मैंने आपको पहले भी कई बार आपको बताया, दवाई किसी भी कंपनी की हो बननी इंडिया के अंदर है, चाहे कोई कंपनी बनाए, कोई किसकी बनाएगा, कोई किसकी दवाई बनाएगा, वैक्सीन बनाएगा, तो अच्छा खासा यहाँ पे वॉकआउट के पास भी यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी है तो उसको भी यूज किया जाएगा। कल की डेट में अगर आप स्टॉक्स को देखो तो जिन्होंने धमाल मचाया वो कौन से स्टॉक थे? Carborundum, ABB power, MRPL, Prestige, NBCC, GAIL. खास करके देखिए पेट्रोलियम और गैस के स्टॉक्स भी ज़बरदस्त तेजी से। अदानी पावर अगर आप देखो, मदरसन सुमी भाई छा गया Motherson Sumi, Tata power, Avenue Supermart, ABB India, Adani enterprises, PI industries, Webco, Sun Pharma. और आप देख सकते हो यहाँ पे इन्होंने कल मार्केट में हलचल मचाए रखी। अब मैं आपको सीधे Nifty Bank Nifty के ऊपर लेके जाना चाहूँगा, वहाँ पे बहुत कुछ है सीखने को। तो स्टार्ट करते हैं Nifty से, और Nifty में क्या कुछ सीखने को है ये देखिए। Nifty कल की डेट बिल्कुल ऐसा लग रहा होगा आपको, ना ज़्यादा अप ना ज़्यादा डाउन, क्या मार्केट किधर जाएगी समझ में नहीं आ रहा होगा। लेकिन आप अगर मंथली चार्ट को देखें तो इम्पल्स करेक्शन, इम्पल्स करेक्शन, अब इम्पल्स के बाद आपको लग रहा होगा भैया अगली करेक्शन की रिक्वायरमेंट है, या फिर ये इम्पल्स कहाँ तक जाएगी। आप देखिए impulse correction, impulse correction, impulse. अभी आपको पुराने अगर हाइज को देखें आरएसआई के लेवल पे तो उन्हीं के आसपास ही ये रेजिस्टेंस लेने पहुंच चुका है। तो छोटे टाइम फ्रेम पे समझते हैं, जब किसी बड़े टाइम फ्रेम पे आपको चीज़ें क्लियर ना दिखी तो छोटे टाइम फ्रेम पे चलिए, वहां पे देखिए। अब छोटे टाइम फ्रेम पे सिचुएशन आपने कल तक देखी, ये वीकली टाइम फ्रेम है, 70 लेवल के पार यहाँ पे आरएसआई पहुंच चुका है। वीकली पे बुलिश क्रॉस बना, उसके बाद की करेक्शन काफ़ी इंपॉर्टेंट हर बार की तरह, और इसने हमको बढ़िया रैली दी। लेकिन लास्ट वीक की सिचुएशन आपने देखी, कंप्लीट इनडिसीजन कैंडल। एक्सपेक्टेशन यही है कि हाँ यहाँ पे अगर इसका हाई पार नहीं होता, जो कि अभी तक पार नहीं हुआ है, तो हम एक्सपेक्ट करते हैं अगर इसका लो पार होता है तो एक डाउन साइड यहाँ पे करेक्शन एक्सपेक्ट करते हैं, जहाँ पे 12,000 के लेवल के आसपास सपोर्ट मिलने की कोशिश होगी। बट आप देखिए कल की डेट एक दिन ने, अभी तो वीक स्टार्ट हुआ है जस्ट, क्या ये करेक्शन आ पाएगी या फिर पिछले हाई को पार किया जाएगा? मार्केट में कुछ भी हो सकता है, इसलिए हम आपको हमेशा कहते हैं कि risk management should be your priority. Market के अगेंस्ट अगर आप सोच रहे हो, अगर देखिए मार्केट के फ्लो डायरेक्शन में जाओ तो ज़्यादा बेटर रहता है, बट फिर भी हमने अपने रिस्क को मैनेज करके चलना। ये देखिए ये पीक के पास पहुंचता हुआ आप कल की डेट की कैंडल को देख सकते हो, लेकिन ये बड़ा रेड कैंडल अभी तक ये दिखा रहा है कि भैया पीक के पास तो पहुंच रहा है, अगर कभी भी मार्केट यहाँ से डाउन आ गई तो फिर हमें करेक्शन और डीप होती जाएगी। सिचुएशन देखिए अगर ओवरऑल देखा जाए तो मोमेंटम में आप देख रहे हो कि थोड़ा सा लॉस आपको जरूर देखने को मिल रहा है। किसमें? मोमेंटम में। मोमेंटम में लॉस जरूर है, और साथ के साथ पिछले हाई को देखिए और अभी के हाई को देखिए तो मोमेंटम में लॉस जरूर है। बट यहाँ पे ऐसा जरूरी नहीं है कि ये यहीं पे चला जाए, आज की डेट में भी थोड़ा बहुत जंप होके उसके बाद ये डाउन साइड आ सकता है। तो ये ये सिचुएशन तो आपको अप डाउन देखने को मिलेंगे। अगर आपको यहाँ पे इंट्राडे के बेसिस पे ट्रेड लेना है तो आपको छोटे टाइम फ्रेम देखने पड़ेंगे, क्योंकि छोटे टाइम फ्रेम में ऐसी अपॉर्चुनिटीज आपको बढ़िया मिलती रहती है।
जैसे आपने देखा, देखिए ये अपॉर्चुनिटी जरा देखिए, ये देखिए तेजी, छोटी करेक्शन और यहाँ से अपॉर्चुनिटी आपको मिली अपसाइड की। तो ऐसी छोटी करेक्शंस आपको देखने को मिलेंगी इंट्राडे में, जो कि आपको पाँच मिनट पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम के हिसाब से आपको बढ़िया लगेगा, भैया ये बहुत बढ़िया मौका आ चुका है। अगर आप इसी सिचुएशन को देखोगे तो ये इंट्राडे की अपॉर्चुनिटी है। देखिए ये आपका लेवल और उसके बाद देखिए कहाँ तक ये मार्केट गई है। तो इस तरीके की अपॉर्चुनिटीज आपको जरूर देखने को मिलेंगी इंट्राडे में। तो आपको उसी हिसाब से सिचुएशन को देखना है, समझना है और यूज करना है। जैसे डाउन साइड यहाँ पे सिचुएशन आ जाए तो पाँच मिनट पंद्रह मिनट सबसे पहले एक्टिव हो जाते हैं ये बॉटम साइड आपको, उसके बाद ये आवरली तक आएंगे तो एक बड़े टाइम के हिसाब से आप ट्रेड ले सकते हो। Bank Nifty, Bank Nifty बहुत लोग ट्रेड लेते हैं, लेकिन Bank Nifty में अब देखिए बिल्कुल पीक बन गया। Nifty से भी ज़्यादा मैं कहूँगा बहुत छोटी सी कैंडल यहाँ पे मंथली की स्टार्ट हुई है, फर्स्ट डे था और अभी तो मंथ स्टार्ट ही हुआ है, तो कैसा रिएक्शन रहता है वीकली पे देखते हैं। अगर हम Nifty और Bank Nifty को देखें कि पिछला जो Nifty का मूव था पिछले दो महीने में वो Bank Nifty ने ही इसको दिया है, बट ये मूव आपको कुछ ज़्यादा बड़ा नहीं लग रहा है, ये देखिए, और साथ के साथ यहाँ पे बुलिश क्रॉस भी बन चुका है। क्या आपको ये एक्सपेक्टेशन नहीं है यहाँ पे करेक्शन आनी चाहिए? देखिए मुझे तो ये एक्सपेक्टेशन है कि अब करेक्शन की रिक्वायरमेंट है, अब करेक्शन की रिक्वायरमेंट है, लेकिन जब ये करेक्शन आएगी ना तब आपको बहुत सारे स्टॉक्स अच्छे दामों पे अच्छी प्राइसेस पे मिलने लगेंगे। तो ये लेकिन अभी शॉर्ट के लिए, अभी शॉर्ट के लिए अगर मैं कहूँ तो ये पॉइंट जो है अगर ये यहाँ पे ब्रीच होता है तो ज़्यादा बेटर रहेगा शॉर्ट अपॉर्चुनिटीज़ के लिए, क्योंकि हमें एक जॉइंट की फॉर्मेशन बड़े टाइम फ्रेम पे मिलेगी और उसको हम छोटे टाइम फ्रेम के हिसाब से ट्रेड कर सकते हैं। फिलहाल देखिए कैसी सिचुएशन है, बड़ी कैंडल, तीन छोटी छोटी कैंडल्स। अब कंटिन्यू रहने के लिए एटलीस्ट जॉइंट की तो फॉर्मेशन हो। कल भी हम यही बात कर रहे थे कि अगर ये लो ब्रीच हो, अब देखिए अब कल की कैंडल बन गई, अब ये लो ब्रीच हो तभी हम यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हाँ ये डाउन साइड आने की कोशिश कर सकता है। तो लो की साइड भी जाने के लिए फिर आपका इस कैंडल के टॉप पे आपका क्या हो जाता है, स्टॉप लॉस। लेकिन ये सारी चीज़ें जब आप ट्रेड करते हो तो छोटे टाइम फ्रेम के हिसाब से ही चलना पड़ता है। तो फिलहाल वाइंड अप करते हैं इस वीडियो को। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए। चैनल अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, साथ के साथ बेल आइकन को प्रेस कर ले जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। Thank you, thank you for watching the video.